औरिधिक छेतर्थाना सेक्टर एक के अंतरगत एक संसपनी खेज वारदा सामने आई है जहां एक साथ वर्षिय मासूम बच्चे का अपरं कर हत्या कर दी गई मामुली विवाद में पडोसी नहीं अपने पडोसी के साथ वर्षिय बच्चे की अपरहन कर गला घोट कर हत्या कर दी और शौ को बोरे में भरकर नगरपाली का पिधंपूर के ट्रेंचिंग ग्राउंड में कच्रे में फैक दिया मुखबिर की सुषना पर पुलीस ने शौ को ट्रेंचिंग ग्राउंड से निकल वाया फिलहाल पुलीस ने आरोपी शिवराम भिल को गिरफतार कर लिया है पूस्ताज जारी है घटना पिधंपूर के सेक्टर एक पहाड़ी इलाकी की बताई जा रही है जानकारी देतेवए नगर पुलीस सधिक्षक तरुणैन सिहब बगेल ने बताया कि कल सुबह हीरन सिहब पारदी द्वारा थाना सेक्टर एक पर बच्चे की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी जिसके बाद पुलीस ने अफरण की धाराओं के तहट मुकदमा दर्जिकर चार्श शुरू की जिसके बाद शेत्र में इस ट्रेंचिंग ग्राउंड पर बोरी के अंदर एक बच्चे की लाश बरामत की गई पिथमपूर से संजै सौनगरा की रिपोर्ट इस सुचना पर ततकाल 363 भारती दर्म विजान का प्रड़र्ण सेक्टर में तायन किया गया बरिशतकार्यों को बताया गया जिला पुलीस अजिछक मनोज कुमार शीन ने इसको गंभीरता से लिते हुए स्वेंग ममों के मुवान्य का रिष्ण किया और असपास मिरदेश दिये किस विंदू पर कारवाई की जाए दो बजे के आसपास पर मुखीर द्वारव पता चली कि बच्चे की डेड वाडी ट्रेंजिंग डाउन में पड़ी हुई है और हीरन सिंग ने इसमें शिवराम गौड की जो परोशी है उसके ओपर हात्यागी असंका जाहिर की थी शिवराम परार था शिवराम को केंपेल में राउंड अप किया गया और इस पूरी कारवाई को बारागंटे से कम समय में बच्चा बच्चे को हात्या कारित करने वाल यह दोनों पनी बिनने का काम करते थे और आज पास रहते थे दोनों का छोटे चोटे बीवाद था कभी कुटे का विवाद कभी मुर्गे का विवाद कभी सामानी दोधर कड़ने का विवाद इपका कई दूर चल रा थे अब पराम मरत तरुलैंशिग्भगेल, CSB Pritampar लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना भुले